अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में है सो अपन टीएस इंटरमीडिएट के रिगार्डिंग एक latest update आई जो कि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स पूछ रहे थे बार बार, सर हमारे रिगार्डिंग कुछ अपडेट आई क्या बोले। तो आज अपन फर्स्ट ईयर इंटरमीडिएट के रिगार्डिंग ये वीडियो में डिस्कस करेंगे। और then JNTUH की तरफ से C B C B T exams की latest update आई जो कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है, उसके बारे में भी अपन डिटेल में देखेंगे, जो कि 2-1, 3-1, 4-1 स्टूडेंट्स के लिए मिड एग्ज़ाम्स जो मिस कर दिए उनके लिए अपडेट है। And then JNTUH की तरफ से भी एक latest update आई जो कि कल आर्टिकल में आया, online exams के रिगार्डिंग पूरा प्रोसेस बताया, एग्ज़ाम कैसा रहेगा, क्या करना है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी समझ में आए। और वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हज़रात हैं आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो लोगों को भी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव अपडेट मिल सके। तो जैसा कि तेलंगाना इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर के रिगार्डिंग जो कल आर्टिकल आया था, वो आर्टिकल में ये है कि ऑप्शन है बोल के बोल रहा, मतलब फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम लिखना नहीं लिखना आपके ऊपर है। जैसा कि फॉर एग्जांपल तेलंगाना गवर्नमेंट क्या डिसाइड करी बोले तो बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट वाले ये करे कि क्यों बोले तो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को प्रमोट कर दिए बोल के ऑलरेडी बोले थे। तो कई सारे जने पूछ रहे कि हमारा रिजल्ट कब आएगा, कैसा रहेगा, क्या है बोल के। मगर गवर्नमेंट क्या करी एक latest update के साथ जो कि गुड न्यूज़ ही है फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए। क्यों बोले तो जो बच्चे हाई स्कोर करना चाह रहे हैं उनको एक चांस दिया जा रहा है। जैसा कि अब जुलाई में है सो इंटर सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम्स रखने वाले बोल के अपडेट आई, तो वो इंटर सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम्स के साथ फर्स्ट ईयर को भी एग्ज़ाम्स रहेंगे बोल के सुनने में आ रहा, मगर वो आपके हाथ में, आप लिखना नहीं लिखना वो आपके हाथ में है। तो आप डिसाइड करना है कि क्या करना है, आपको लिखना है या नहीं लिखना है। तो अब जैसा कि वो लोग क्या डिसाइड करें बोले तो आप लोगों को 45% मार्क्स दे देंगे इंटर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को। तो अगर आप 45% मार्क्स से खुश नहीं है मगर आपको स्कोर करना है तो आप एग्ज़ाम लिखना चाह रहे हो तो आप जाके एग्ज़ाम्स लिख सकते हो बोल के ये ऑप्शन है। तो ये एक मायने में गुड न्यूज़ है। तो आप लोगों को ये चीज़ मालूम हो गया कि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को तो प्रमोट कर दिया, रिजल्ट भी जल्द से जल्द अपने को जून की फर्स्ट वीक में मालूम होगा। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होंगी। और कुछ भी डाउट है तो मुझे कमेंट करिए, इंशाल्लाह मैं हो सके तो उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा, ठीक है, और ज़रूर देने की कोशिश करूँगा। फिर देन रही बात JNTUH की तरफ से सी CBT exams जो कि मिड एग्ज़ाम्स है 2-1, 3-1, 4-1 के इंटरनल एग्ज़ाम्स में जो बच्चों को मार्क्स कम आए मिड एग्ज़ाम्स में या फेल हो गए, उन लोगों को एक मौका दिया जा रहा। और इसके अंदर एग्ज़ाम फ़ी के रिगार्डिंग भी एक अपडेट आई, वो भी डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि CBT exam क्या है, पहली बात कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है जो कि स्टूडेंट्स है सो मिड एग्ज़ाम्स में कम मार्क्स आए या फिर अटेंड नहीं कर सके या फेल हो गए, जो भी रीज़न है, तो आपको जो ये कैसा रहेगा बोले तो आपको 25 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर रहेगा, ओके। ये तो इसके अंदर क्लियरली ये लोग बोल दिए 25 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर रहेगा और आपको 45 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा ऑनलाइन में। फिर देन उसके बाद में आपको 25 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है, फिर then each question carry 1 mark, okay. और इसके अंदर सेकंड पॉइंट में ये क्लियरली बोल रहा जो भी स्टूडेंट्स जो कि ट्रांसफ़र होए, मतलब यूनिवर्सिटी से इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड कॉलेज से मतलब इधर उधर अब समझ नहीं आता ना कॉलेज, वो स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग भी आप लोग एग्ज़ाम्स फ़ी पे कर लेके आपको एग्ज़ाम्स देना है। तो जैसे कि एग्ज़ाम फ़ी के रिगार्डिंग देख सकते हैं, अगर आपका एक सब्जेक्ट है तो क्या है अपने तीन सौ पचास रुपये है, दो सब्जेक्ट है सो चार सौ पचास है, तीन सब्जेक्ट है सो पाँच सौ पचास है, देन उसके बाद में चार या उससे बढ़ के है तो आपको सात सौ पचास है। तो आई थिंक आपको सी बी टी के रिगार्डिंग सॉरी सी बी टी के रिगार्डिंग भी क्लियर हो गया होगा। कई सारे जने कमेंट करके भी पूछ रहे थे सर, तो आपका रिज़ल्ट भी आप रिजल्ट्स का वेट करें ना, इंशाल्लाह आपको ये सी बी टी एग्ज़ाम होने के बाद ही आपको थोड़े दिन में आपको रिज़ल्ट आ जाएगा। ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। अब रही बात, आज सुबह में सब्सक्राइबर कमेंट करके और व्हाट्सएप पे मैसेज करके एक आर्टिकल भेजा था जो कि कल के न्यूज़पेपर में आया आर्टिकल। उसके अंदर ये बोल रहे कि ये लोग online exams का प्रोसेस बता रहे हैं। तो आजकल क्या है मालूम, बच्चे हैं ना ऑनलाइन एग्ज़ाम बोले तो आ, सर लाइट है अपन चीटिंग मार के बंदोबस्त कर लेंगे वो बोल के सोच रहे थे ना, मगर ये आपकी गलत फहमी है बोल के ये आर्टिकल में ये चीज़ प्रूफ कर दिया। मतलब अपने को क्या है बोले तो ऑनलाइन प्रोसेस कैसा होने वाला है, और जो कि इसके अंदर ट्वेंटी सेवेंथ के दिन ये रिलीज़ हुआ था बोल के इसके अंदर क्लियरली बता रहा। और देन जो है सो आप सभी को मालूम है कि फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स है सो फोर्टीन जून से होने वाले हैं बोल के। अब रही बात ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे बोल के अभी तक ऑफिशियल अपडेट नहीं आई, मगर मैक्सिमम चांसेस ऑनलाइन ले रहे बोल के आपको कई सारी जगह से अपडेट्स आ रहे। तो ऑनलाइन प्रोसेस क्या है अपने को इसके अंदर देखना है। आज ये वीडियो का यही मकसद है कि ऑनलाइन देखना है। अब जैसा भी ये जे एन टी वाले फाइनल ईयर एग्ज़ाम्स को सक्सेस हो गया, मतलब ये ऑनलाइन प्रोसेस, तो आप लोगों के जो भी रिमेनिंग ईयर्स के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स छूट गए वो भी कंटिन्यू कर लेंगे बोल के सुनने में आ रहा। तो आई होप चलो अपन स्टार्ट करेंगे। पहली बात क्या है बोले तो जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम लिख रहा है उसको पहले क्या करना है, अपने सिस्टम या मोबाइल या फिर डेस्कटॉप जो भी है उसके अंदर आपको एक सॉफ्टवेयर वो लोग लिंक भेजेंगे, वो लिंक के थ्रू आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर देना है। फिर देन उसके बाद में ये लोग ये बोल रहे कि स्टूडेंट की आईडी वेरिफिकेशन हो तो उन्हें एग्ज़ाम में अलाउ है। तो मतलब जब आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे तो आपका वेरिफिकेशन करना है। क्यों बोले तो ये वेरिफिकेशन क्यों बोले तो स्टूडेंट की जगह दूसरा ना नहीं लिखना कोई भी। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, फेस रिकग्नाइज टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अपने को तो ये तो बहुत ही टाइट बात है। मतलब आजकल बच्चे क्या सुनते रहते हैं, अरे भाई एग्ज़ाम है ना अपन ऑनलाइन मार लेंगे कर लेंगे बोलेंगे, मगर आप लोगों की गलत फहमी है। तो जो भी स्टूडेंट्स है सो अब ऑनलाइन में एग्ज़ाम लिख रहा हूँ, सॉफ्टवेयर डालेंगे तो ये लोग ऐसा कर दिए कि जब आप वो सॉफ्टवेयर डाल दिए ना तो आपका कंप्यूटर का सर्वर जो है सो दूसरे सॉफ्टवेयर्स काम नहीं करता, खाली आपका कीबोर्ड माउस ही काम करता। वाह क्या चीज़ निकाले जे एन टी यू। हम्म, फिर देन सॉफ्टवेयर की बात करें तो खाली कीबोर्ड और आपका वही ओपन होने वाला है। तो अपने को आप इधर उधर साइड्स में देखे चीटिंग करने की कोशिश करें तो वो सॉफ्टवेयर क्या करता है, आपको डिटेक्ट करके आपको डीबार कर देता, मतलब एग्ज़ाम से हटा देता। तो वेबकैम के सामने आपको बैठना है और ये वो ऐसे ऐसे हरकतें करना नहीं है कि जो कि आपको एग्ज़ाम से आउट कर दिए वैसा। तो अब इसके अंदर में आपको क्वेश्चन पेपर आपको है सो स्क्रीन पे दिखाया जाएगा, आपको लिखना है तो लिख लेना है क्वेश्चन पेपर, या फिर आप जो है सो उसको प्रिंट आउट निकाल के भी आप काम कर ले सकते वाइट पेपर पे। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कैसा प्रोसेस है। तो अब अपने को अब यहाँ पे जो भी है सो अपने को अपडेट है सो कैसा है क्या है आपको क्लियरली हो गया होगा। आपको जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और jntuh करेक्शन के रिगार्डिंग भी अपडेट मालूम है। एक बार ओवरऑल फिर से बोल दे रहा हूँ, इसके अंदर क्या है बोले तो स्टूडेंट्स को है सो एक सॉफ्टवेयर की लिंक दी जाएगी। लिंक के अंदर आपको वेरीफाई कराना है। क्यों बोले तो आपकी जब तक वेरिफिकेशन नहीं होएगा जब तक आपका एग्ज़ाम में अलाउ नहीं होएगा। और ये वेरीफाई कराने का रीज़न क्या है बोले तो बच्चे ये प्लान कर लिया अरे ऑनलाइन है ना लाइट है अपन कुछ भी करके कर लेंगे बोले तो फिर आपकी गलत फहमी है। तो वो आप लोगों को है सो फेस रिकग्नाइजेशन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके कर रहे हैं। और कंप्यूटर में वो सॉफ्टवेयर की तरफ से क्या होता है दूसरे सर्वर्स जो है सो दूसरे सॉफ्टवेयर्स आपके ब्लॉक हो जाते हैं, खाली आपका माउस कीबोर्ड काम करता। फिर देन आपको इधर उधर एग्ज़ाम में देखे तो आपको भी हटा देने के चांसेस है। और ट्वेंटी स्टूडेंट्स का एक मतलब ग्रुप ऑफ ट्वेंटी स्टूडेंट्स को एक इन्विजिलेटर प्रोवाइड करेंगे जो कि उन्हें भी देखते रहेंगे। फिर आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी भी जो भी है सो आपको वो भी करना है। तो jntuh के बच्चे क्या सोचते थे अरे भाई online exam है बोले तो मस्त कॉपी कर लेंगे बोले तो कॉपी करने का मसला है इसने यहाँ पे। तो यहाँ पे फिर आपको क्वेश्चन पेपर जो भी देंगे आपको वाइट पेपर पे लिखना है, फिर बाद में आपको आंसर्स लिख के फिर देन उसको स्कैन करके आपको लिंक में फिर डालना है, फिर आपको रिजल्ट का वेट करना है। तो आई होप आप लोगों को पूरा क्लियर हो गया होगा। तो ये वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, कुछ भी डाउट है तो कमेंट करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।